नमस्कार, वेलकम टू रादे रादे प्रडक्शन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टिपॉन क्या है और इसे कैसे बनाया जाता है टिपॉन एक कैमिकल है जो चार चीजे मिलकर बनता है और जब ये पानी और डिटरजेंट के साथ मिक्स होता है तो 5 मिनट के अंदर कपड़े का मैल साफ कर देता है इस टब में हम 50 लीटर टिपॉन बनाएंगे सबसे पहले इसमें 50 लीटर पानी डालेंगे कोई भी छोटा बकेट ले सकते हैं 5 लीटर का बकेट है तो 10 बार डालें या अपने अनुसार आपको जितनी भी कॉंटिटी में टिपॉन बनाना है उतना ही पानी डालें अब हम इसमें कास्टिक डालेंगे जिसे इंगलिश में कास्टिक सोडा भी बोलते हैं इसे अच्छे से मिक्स कर लें अब इसमें सेलरी नाम का कैमिकल डालेंगे और मिक्स करेंगे ये प्रोसेस आप गलव्स पहन के भी कर सकते हैं और साथधानी बरते हैं ये आँखों में नहीं जाना चाहिए अब इसमें एक और कैमिकल मिलाएंगे इसका नाम तो हमें नहीं पता लेकिन टेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि ये सामान साथ में आता है आपको बस कैमिकल शॉप पर जाके ये बोलना है कि हमें टिपॉन बनाने का सामान चाहिए ये सूखा ही मिलता है तकरीबन साड़े तीन सो से चार सो रुपे में ये समान हम लेते है अब चौथी और आखरी चीज जो हम इसमें डालेंगे वो है नमक पचास लीटर में चासो ग्राम नमक डालेंगे अगर घोल गाड़ा हो गया तो ठीक है वरना पचास तो ग्राम और डाल सकते हैं ये प्रोसेस केमिकल स्टॉप वाले को पता होता है और वो केमिकल्स की नमबरिंग करके आपको बताएगा कि पहले कौन सा केमिकल डालना है घोल बिलकुल ऐसा ही सिल्की लिक्विट जैसा होना चाहिए तो हम आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा हम आगे भी ऐसे यूस्वल वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे हमारा नेक्स वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें धन्यवाद